अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिल्कुल सॉफ्ट एंड जूसी चटपटे चिकन फ्राई की रेसिपी। तो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनाने के लिए आप मेरा ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इसकी रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं यहाँ पे अराउंड 300 ग्राम चिकन। तो इसे अभी हम करेंगे मैरिनेट। तो इसके लिए मैंने ऐड किया है इसमें नमक स्वाद अनुसार, हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड किया है और फिर मैंने इसमें ऐड की है हाफ़ टी स्पून चाट मसाला, वन एंड हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कीजिए। फिर मैंने वन पिंच इसमें फूड कलर ऐड किया है जो ऑप्शनल है, अगर आप स्किप करना चाहते हो तो आप स्किप कीजिए। फिर मैंने इसमें टू टेबलस्पून भर के विनेगर ऐड किया है। विनेगर ऐड करने से चिकन जो है बिल्कुल सॉफ्ट होता है फ्रेंड्स, तो आप इसे ऐड करके ज़रूर देखना। फिर मैंने इसमें ऐड किया है कॉर्नफ्लावर वन टेबलस्पून और मैदा मैंने इसमें ऐड किया है वन टेबलस्पून। फिर मैंने इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड किया है वन टेबलस्पून भर के और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने इसे स्पून की मदद से अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे मिक्स करने के बाद हम इसे मैरिनेट होने के लिए रख देंगे हाफ एन आवर या वन आवर के लिए। तो वन आवर हो चुके हैं फ्रेंड्स इसे मैरिनेट किए हुए। तो अभी हम करते हैं इसे फ्राई। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन में around three to four tablespoon तेल गरम किया था और एक एक करके हम सारे पीसेस इस तेल में ऐड कर देंगे। पीसेस ऐड करने के बाद हम इसे ढक देंगे और ढककर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि चिकन जो है अच्छे से पक जाए अंदर से। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं चिकन हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। तो अभी हम इसे दूसरी तरफ भी टर्न कर लेंगे। दूसरी तरफ टर्न करने के बाद हम इसे फिर से ढककर और दो मिनट के लिए पकाएंगे स्लो फ्लेम पे। तो दो मिनट के लिए हमने इसे पका लिया है दूसरी तरफ से भी। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसका जो कलर है अच्छे से चेंज हो रहा है। तो अभी हम इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो मैंने इसे चार से पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे फ्राई किया है। आप यहाँ देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी नज़र आ रहे हैं। तो ये जब ये क्रिस्पी हो जाए तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे tomato sauce. Around one tablespoon tomato sauce मैंने इसमें ऐड किया है और आधा नींबू का जूस मैंने इसके ऊपर ऐड किया है। नींबू का जूस ऐड करने के बाद हम फ्लेम जो है तुरंत ऑफ कर लेंगे। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं हमारा चटपटा सा ये चिकन फ्राई होकर बिल्कुल रेडी हो गया है सर्व करने के लिए। तो आप मेरी रेसिपी फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करना। तो फिर चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।